दोस्तों बहुत सारे डिमांड आ रहे हैं कि moto G34 5G smartphone के बारे में बताने के लिए ऑलरेडी इस पे वीडियोज आ चुकी है और ये लॉन्च भी लगभग लगभग वन मंथ तो अभी नहीं हुई है, बट बहुत ही मतलब पाँच सात दिन हो चुके हैं, लगभग अप्रॉक्स दस दिन हो चुके हैं ये इंडिया के अंदर में लॉन्च किए हुए। और ये जो है अंडर टेन थाउजेंड में आपको कंप्लीट फाइव जी फोन मिलते हैं। जी हाँ, और ये मुझे लगता है कि ये मोटो जी जो है एकदम अलग ही इसका मतलब हल्ला बोल हो चुका है इंडिया के अंदर में। बहुत ही कम प्राइस में आपको फाइव जी फोन मतलब प्रोवाइड कर रहे हैं। और ऐसा नहीं है कि अगर प्रोवाइड कर रहे हैं तो इस फोन के अंदर में कुछ भी नहीं है, बहुत कुछ दिया गया है। क्योंकि इस फोन के अंदर में 695 जैसे प्रोसेसर स्नैपड्रैगन का, जो कि बैक ईयर 2023 के अंदर में आपको लगभग 20-25 हजार के फोन में देखने को मिलते थे, बट यहां पे अंडर 10,000 वो भी स्नैपड्रैगन 695 का प्रोसेसर दिया गया है। तो प्रोसेसर इसमें बहुत ही कमाल का दिया गया है। तो इसी से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि अब इसका सही प्राइस आया है। जो फोन आपको पच्चीस हजार में जिस प्रोसेसर में आपको मिल रहा था वो फोन आपको सिर्फ और सिर्फ दस हजार में मिल रहे हैं। तो जी हाँ, इस फोन के अंदर में अभी 695 स्नैपड्रैगन का प्रोसेसर यूज किया गया जो कि सिक्स एन एम पे ये बेस्ड है और इसका अंतुता बेंचमार्क स्कोर भी साढ़े चार लाख के आसपास आती है, जिससे इस फोन को पावर मिलती है और बहुत ही कमाल का ये फोन अपना एक्सपीरियंस मिलने वाली है इस फोन के अंदर में। तो आप इसमें गेमिंग वगैरह भी आप करना चाहते हो तो बीजीएमआई जैसे गेम को आप इसमें 40 एफपीएस में आप खेल सकते हो और जो इसका बीजीएमआई का लाइट वर्जन आते हैं उसको 90 एफपीएस में आप खेल सकते हो। तो ये कितना कमाल का बात है कि मतलब प्रोसेसर इतना तगड़ा देने के बावजूद और इतना कम प्राइस में आपको इतना अच्छा सब कुछ मिल रहा है, तो इसके लिए एक लाइक तो बनती है। बात कर लेते हैं डिस्प्ले की, तो डिस्प्ले भी इसके अंदर में सेम वही चीज दिया गया है, सिक्स पॉइंट फाइव फाइव इंच का H D plus I P S L C D display मिलती है। हाँ, यहाँ पे थोड़ा सा मुझे जो है वो मतलब डिसेंट फील हो रही है, इसलिए क्योंकि इस फोन के अंदर में आपको मिलना चाहिए था, अगर फुल एच डी डिस्प्ले होती तो और भी ज्यादा बढ़िया होती, बट इसमें एच डी प्लस डिस्प्ले दिया गया है। क्योंकि अगर आप प्राइस भी देखोगे तो दस हजार से दस हजार में आपको क्या ही कुछ मिल सकता है, फिर भी एच डी प्लस डिस्प्ले है। बट इसमें आप स्ट्रीमिंग करते हो तो उसमें आप फुल एच डी वीडियोज को स्ट्रीमिंग कर सकते हो। तो ऐसा नहीं है कि अगर दे दिया गया एच डी प्लस तो आप फुल एच डी वीडियोज नहीं देख सकते हैं, इसमें आप फुल एच डी वीडियोज भी देख सकते हो, तो ये बहुत ही अच्छी बात है। बाकी 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट के साथ आती है ये फोन, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, बट एक है कि थोड़ा सा फुल एच डी नहीं है, एच डी प्लस डिस्प्ले है, तो इसमें सारे चीज बहुत ही कमाल का दिया गया है। और अब बात कर लेते हैं मल्टीमीडिया को लेकर के, तो इसमें कलर्स वगैरह तो बहुत अच्छे मिल ही जाते हैं, जो कि मैंने ऑलरेडी बता दिया है। बट इसमें आप नेटफ्लिक्स वगैरह में भी आप स्ट्रीमिंग कर पाओगे, कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। पिक्चर क्वालिटी वगैरह आप डिसेंट कह सकते हो, ज्यादा एक्सपेक्टेड नहीं कर सकते हैं। बट इस फोन के अंदर में जो एक चीज मिलती है वो मिलती है एटमॉस डॉल्बी साउंड का सपोर्ट मिल जाता है, जो कि बहुत अच्छी बात है। मतलब दस हजार के फोन में आप ये भी फीचर्स आपको मिलते हैं कि एटमॉस डॉल्बी साउंड, मतलब मोटो वाले एकदम कमाल कमाल का फोन, वो भी एक बजट प्राइस में लेकर के आ रहे हैं, तो ये बहुत ही ज्यादा अच्छी बात है। तो मल्टीमीडिया कंप्लीटली काफी बढ़िया दिया गया है इस फोन के अंदर में। अगर बैटरी की बात कर लेता हूं तो बैटरी भी इसमें आपको कम नहीं है, पांच हजार एमएएच की बिग बैटरी आपको मिलती है और साथ में इस फोन को चार्ज करने के लिए 20 वाट का फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिल जाता है, जो कि लगभग ये फोन को डेढ़ से दो घंटा लगते हैं फुल चार्ज करने में। और अल्टीमेटली ये आपको एक दिन से ऊपर तो चलने ही वाली है बैटरी, क्योंकि ये सिक्स एन एम पे ये बेस्ड है इसका प्रोसेसर। अब बात कर लेते हैं कनेक्टिविटी को लेकर के, तो कनेक्टिविटी जो इसके अंदर में मिलते हैं वो आपको 12 बैंड का 5G सपोर्ट मिल जाता है, वाईफाई इसमें 5 मिल जाता है और बहुत सारे जो भी छोटे मोटे सेंसर्स वगैरह है सारे चीज इस फोन के अंदर में भर दिया गया, जैसे फोर बाई फोर का मीमो मिल जाता है, एनएफसी का सपोर्ट नहीं आता है, ब्लूटूथ 5.3 मिल जाता है, वाईफाई 5 मिल जाता है। तो कनेक्टिविटी देखा जाए तो बहुत ही बढ़िया दिया गया है। अब बात कर लेते हैं इस फोन की पोर्ट्रेट्स वगैरह की, तो इसमें आपको थ्री पॉइंट फाइव एम का जैक मिलता ही है, आपको type USB type C cable वाले जो चार्जिंग पॉइंट है वो मिल जाती है, स्पीकर ग्रिल मिल जाती है जो कि ऊपर में ही मिलती है, मैंने ऑलरेडी बता दिया है कि इसमें एटमॉस डॉल्बी साउंड का सपोर्ट दिया गया है और आपको एक नॉइज कैंसिलेशन माइक मिल जाती है, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट भी मिलती है। जी हाँ, तो ये बहुत अच्छी बात है कि इसका सारे चीज मिलते हैं, बस एक ही चीज इसमें थोड़ा सा कमी आपको खलेगी वो डिस्प्ले की, क्योंकि डिस्प्ले अगर इसमें फुल एचडी मिल जाती तो और भी ज्यादा बेहतर हो सकती थी, बट नहीं दिया गया है। बट कोई इशू नहीं, फिर भी बहुत ही अच्छा हाई क्वालिटी का डिस्प्ले आपको देखने को इसमें मिलती है। अब बात कर लेते हैं कैमरा की, तो कैमरा भी इसके अंदर में बहुत ही कमाल का निकाल करके देती है, क्योंकि दो कैमरा दिया गया, क्वाड सेटअप है, बट इसमें 50 मेगापिक्सल्स का क्वाड सेटअप में मेन कैमरा है और दूसरा 2 मेगापिक्सल्स का डेप्थ सेंसर्स आपको माइक्रो लेंस मिलती है और फ्रंट में आपको 16 मेगापिक्सल्स का सेल्फी कैमरा मिलता है, जो कि अगर यहाँ पे 13, 14, 16 मतलब 8 नहीं मिलते हैं, डायरेक्ट 16 मेगापिक्सल्स का मिलता है, तो ये भी बहुत अच्छी बात है। अगर पिक्चर क्वालिटी की बात कर लेता हूं तो पिक्चर्स वगैरह आप इससे बहुत ही काफी अच्छे इनहेंस मतलब निकाल करके देती है। मोटो वाले इस पे बहुत ज्यादा स्ट्रगल कर रहे हैं और पिक्चर वगैरह जो है बहुत ही कमाल का एक बजट फोन के अंदर में भी आपको देखने को मिलते हैं। और अगर आप बात कर लेते हैं वीडियोग्राफी की, तो वीडियोग्राफी भी इसमें होती है भाई साहब, और वो भी फोर के, फोर के में तो एक्सपेक्टेड नहीं कर सकते हैं, but full H D thirty F P S में आप फ्रंट से भी और बैक से भी आप स्टेबल देख ही सकते हैं कि कितना अच्छा स्टेबल के साथ इस फोन में आती है। तो इसके लिए एक लाइक तो बनती है। तो कैमरा ओवरऑल देखा जाए तो बहुत बढ़िया है और माइक्रो लेंस से आप सिर्फ पिक्चर ही नहीं शूट कर पाओगे, वीडियोग्राफी भी आप कर सकते हो, तो है ना कमाल का। तो ये कंप्लीटली इतना कुछ मिलता है। बाकी और भी कुछ अगर आपको जानना है तो कमेंट जरूर कीजिए। अगर चैनल पे फर्स्ट टाइम है तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। अगर वीडियोज अच्छी लगी तो लाइक भी जरूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं अगली वीडियोज में, तब तक के लिए take care and good bye.